दिस प्रोग्रेम स्पॉंसर बाई महराजा पबलिक स्कूल प्ले टू थर्ड चतरपुर का अत्याधुनिक स्कूल चतरपुर जिले के महराजपुर थाना अंतरगत ग्राम टटम में एक बेटे ने अपने बाप को मौत के घाट उतार दिया मामला बेहत संसनी हेज और संदेहासपद है हत्या के सही कारणों का खुलासा तो पुलिस जाच के बाद होगा लेकिन ग्राम टटम में सुबह सुबह एक पिता की हत्या किये जाने के इस मामले में संसनी फैल गई है मामला दो जून की दर्मियानी रात करीब बारह बजे का बताये गया है जब टटम निवासी राके शहरवार ने अपने पिता दसईया एहरवार को कुलहाडी से ही मौत के घाट उतार दिया सुबह असपास के लोगों को दसईया का सव रक्त से लगफत मिला और इसके बाद पूरे मामले की तफ्तीश के लिए पुलिस को सूचना दी गई पुलिस ने मौके पर पहुँचकर शाओ को बरामत कर लिया है और मामले की जाँ शुरू कर दी है इस्थानिये लोग इस मामले को लेकर कुछ भी कहने से बच रहे हैं इतना ही नहीं जिस परिवार में हत्या हुई है उस परिवार के सदस भी इस मामले में कुछ भी नहीं कह रहे हैं उदर सूत्र बताते हैं कि इस मामले में पिता और पुत्र के बीच बहु को लेकर बिवाद हुआ था हत्या के आरूपी राकेश एहरवार को संदेह था कि उसके पिता दसईया और उसकी पत्नी के बीच आवयत संबन्ध है संभवता ऐसी संदेह के कारण हत्या की ये वारदाद घटेत हुई बहराल पुलिस अधीक्चक सचिन शर्मा ने बताया कि पूर मामने की तफ्तीश की जा रही है इसके आधार पे आरूपी जो है उसका भी रक्षा में लिया गया है और एफसल के दौरा सगंता से इसमें सूक्ष्म जांच कराई जा रही है और जल्दी सल्दी इसमें चलानी कारवाई करके सुनिश्चित कराएंगे कि कठोर से कठोर दंड जो है जो आरूपी है उसको मिले हत्या की बज़े अभी तक जो प्राष्मिक तौर पे आई है पहला यह है पुत्र अपने पिता से पैसे लगातार मांगता था कि किसी प्रकार के काम धंडा या पर कुछ व्यापार डाल सके दूसरा यह है कि वह शक भी करता था कि पिता और उसकी जो पतनी है उनके बीच में आपस में संबंद हो सकते हैं जो हमला हुआ है वो कि लाड़ी से हुआ है है कि एक देड़का अब डियां मंदफ बताव लोगों ने तेर। है है किसमें मारदीया किसको इसने मार दिया अब अब बतावा चाहिए मारे किसको इसे मिला तो अम्मारा खुरेड कों लगता है उनका में कौन लगता चाहिंगा निकांजी अटेटाजी कुमारा कि क्या चीछ से अब को लारी धरी ती अब भगवान जाने काई से के पाथा पर दे को लगी मारी अब कपकी घटना है वही साड़े बार एक बजी करी